हरे कृष्णा। तो आप सब भक्तों का स्वागत है आज की भगवत गीता की कक्षा में। तो आज हम चर्चा करेंगे भगवत गीता के दूसरे अध्याय के इकतीसवें श्लोक से लेकर अड़तीसवें श्लोक तक। अभी तक जो हमने चर्चा किया था, भगवान जो अर्जुन ने आर्गुमेंट्स दिए थे उसका रिफ्यूटेशन कर रहे हैं, उनको काट रहे हैं एक एक करके। तो पहला जो रिफ्यूटेशन था, जो कंपैशन, दया का भाव है उनके अंदर, तो भगवान ने ज्ञान दिया आत्मा का, जिसके अंतर्गत हमने समझा आत्मा एग्जिस्ट करती है नहीं करती और आत्मा के लक्षण क्या होते हैं। तो वो सब हमने चर्चा किया था पिछले सत्रों में, जिसमें भगवान ने ज्ञान देके कि तुम तो शरीर हो ही नहीं, तुम आत्मा हो, तो ना वो मरती है ना उसका नाश किया जा सकता है, तो तुम किस लिए शोक कर रहे हो, किसके ऊपर दया कर रहे हो, है ना। तो आत्मा तो मरती नहीं है, तो दया करने का कोई प्रश्न ही नहीं उठता। तो इस प्रकार भगवान पहला आर्गुमेंट अर्जुन का रिफ्यूट करते हैं। और दूसरा और तीसरा आर्गुमेंट जो अर्जुन का था कि मैं युद्ध करूंगा तो मुझे कुछ आनंद प्राप्त नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि जो मेरे मित्रगण हैं, संबंधी गण हैं, उनकी मृत्यु हो जाएगी, तो जो आनंद है मैं किसके साथ शेयर करूंगा उसको, तो मुझे तो कुछ आनंद मिलेगा नहीं। तो साथ में लोग होंगे तभी तो मैं आनंद ले पाऊंगा, तो इसीलिए मुझे आनंद नहीं मिलेगा। और तीसरा उनका आर्गुमेंट था कि फियर ऑफ सिंफुल रिएक्शन, कि अगर मैं उनकी हत्या करता हूं अपने संबंधियों की, तो ये क्या है, ये तो एक पापमयी कार्य है और मैं ऐसा पापमयी कार्य नहीं करना चाहता। इससे क्या होगा, ये तो मुझे इसका रिएक्शन लगेगा फिर। तो ये जो दो आर्गुमेंट्स हैं अर्जुन देते हैं पहले अध्याय में, और आज हम देखेंगे इकतीस से लेके अड़तीस श्लोक तक भगवान इन दो आर्गुमेंट्स को रिफ्यूट करते हैं कि नहीं, कोई रिएक्शन नहीं लगेगा आपको और आपको आनंद भी मिलेगा। तो आज का जो हमारा थीम रहेगा, भगवान समझा रहे हैं कि अगर व्यक्ति अपने आप जो कर्तव्य का पालन करोगे, जो क्षत्रिय का कर्तव्य है उसका पालन करोगे आप, तो उससे आपको आनंद ही आनंद मिलेगा। तो भगवान ये आज समझाने का प्रयास कर रहे हैं। तो इकतीस श्लोक में भगवान कह रहे हैं, स्वधर्मपि चावेक्ष्य न विकंपित अर्हसि धर्म्याद् युद्धाक्षेयो न्यत्र क्षत्रियस्य न विद्यते। कि क्षत्रिय होने के नाते अपने विशिष्ट धर्म का विचार करते हुए तुम्हें जानना चाहिए कि धर्म के लिए युद्ध करने से बढ़कर तुम्हारे लिए अन्य कोई धर्म नहीं है और कोई कार्य ऐसा नहीं है। आप क्षत्रिय हो तो आपके लिए कर्तव्य क्या है? युद्ध करना।
इसलिए तुम्हें इसमें कोई संकोच करने की आवश्यकता नहीं है, है ना। बिना संकोच के तुम्हें इस युद्ध को करना है, ये क्षत्रिय का कर्तव्य है, तुम एक क्षत्रिय हो, है ना। और बत्तीसवें श्लोक में भगवान कह रहे हैं, यद्रक्षया चौपन्नम स्वर्गद्वारम अपावृतम सुखिनः क्षत्रिया पार्थ लभन्ते युद्ध धमीदृशम। हे पार्थ, वे क्षत्रिय सुखी हैं जिन्हें ऐसे युद्ध के अवसर अपने आप प्राप्त होते हैं, जिससे उनके लिए स्वर्ग के द्वार खुल जाते हैं। तो ये तो बहुत सौभाग्यशाली हो आप, है ना। ऐसे क्षत्रिय तो बहुत सुखी हैं जिनको ये युद्ध करने का अवसर मिलता है, धर्म के लिए युद्ध करने का अवसर प्राप्त होता है। इससे क्या है, उनके स्वर्ग लोक के द्वार खुल जाते हैं अगर वो युद्ध करते हैं तो, अपने कर्तव्य का पालन करते हैं तो क्या होगा, उनके लिए स्वर्ग के द्वार खुल जाएंगे। अगले श्लोक में भगवान कह रहे हैं, अथ चेत्त्वमिमं धर्म्यं संग्रामं न करिष्यसि ततः स्वधर्मं कीर्तिं च हित्वा पापमवाप्स्यसि। कि यदि तुम अपना स्वधर्म का पालन नहीं करोगे, है ना, आपका धर्म है क्षत्रिय हो, आपका धर्म क्या है युद्ध करना, अगर इसको आप नहीं करोगे तो निश्चित रूप से अपने कर्तव्य की अपेक्षा का पाप लगेगा आपको। आपको जो जिम्मेदारियां दी गई हैं क्षत्रिय का, तो अगर आप अपनी जिम्मेदारियों से भागोगे, अपने कर्तव्य का पालन नहीं करोगे, तो इसका क्या है, आपको रिएक्शन लगेगा, पाप लगेगा। तुम योद्धा के रूप में भी अपना यश खो दोगे। और क्या होगा, जो तुमने यश कमाया है, जो तुम्हारा गुणगान है, है ना, जो लोग बड़े-बड़े महाराजा तुमको जानते हैं, अर्जुन, है ना, महाधनुर्धर अर्जुन, वो तुम्हारा सारा यश खो, खो दोगे तुम, कि अगर युद्ध नहीं करते हो तो, क्योंकि ये तो तुम्हारा कर्तव्य है। अकीर्तिम चापि भूतानि कथयिष्यन्ति ते वयाम संभावितस्य चाकीर्तिर मरणादिदैरिक्ष्यते। लोग सदैव तुम्हारा अपयश करेंगे, देखेंगे, देखो कैसा अर्जुन था, वो ऐसे महाभारत का युद्ध हुआ था, उसने युद्ध करने से मना कर दिया था, बीच में युद्ध छोड़ के भाग गया था। सम्मानित व्यक्ति के लिए अपयश तो मृत्यु से भी बढ़कर है, है ना। अगर जिस व्यक्ति का सम्मान है, है ना, और उसके बारे में कुछ गलत बोलता है, कुछ भरा बुरा बोलता है, है, उसका अपयश फैलाता है, तो उसके लिए क्या है, वो मृत्यु से भी बढ़कर है। उससे अच्छा है उसको मृत्यु आ जाए तो मृत्यु की दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर उसके बारे में गलत कोई बोलेगा तो उस सम्मानित व्यक्ति के लिए वो जहर से भी बढ़कर है, मतलब मृत्यु से भी बढ़कर है। मृत्यु आ जाएगी एक बार के लिए कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कोई उसके बारे में गलत बोलेगा तो वो उसके लिए मृत्यु से ही बढ़कर है। इसीलिए अर्जुन, आप युद्ध नहीं करोगे, अपने कर्तव्य का पालन नहीं करोगे तो क्या होगा, आपका अपयश फैलेगा और वो आपके लिए मृत्यु से ही बढ़कर होगा। जिल्लतें झेलनी पड़ेंगी, लोग जाओगे सब बुराइयां करेंगे आपकी, आपका अपयश फैल जाएगा और फिर आप सोचोगे मैं मर जाऊं, सुसाइड कर लेता हूं, तो क्योंकि मृत्यु से ही बढ़कर है। इसीलिए भयद्राण दुपरतम मन्यस अन्ते त्वा महारथा येषां च त्वं बहुमतो भूत्वा यास्यसि लाघवन। कि जिन जिन महायोद्धाओं ने तुम्हारे नाम तथा यश को सम्मान दिया है, वे सोचेंगे कि तुमने डर के मारे युद्ध की भूमि छोड़ दी और इस तरह वे तुम्हें तुच्छ मानेंगे, है ना। जितने भी महान महान योद्धा हैं, है ना, जो तुम्हारा सम्मान करते हैं, है ना, कि देखो जिन्होंने तुमको जिस जिन जिनको तुमने परास्त किया है, वो क्या सोचेंगे कि देखो कायर था, डर गया, है ना, इतनी भारी मात्रा में सेना देख के अर्जुन क्या डर गया, इसीलिए युद्धभूमि छोड़ के भाग गया। और इसलिए वो तुम्हें तुच्छ मानेंगे कि देखो कितना कायर था, युद्धभूमि छोड़ के भाग गया, बेकार इंसान है, ऐसे थोड़ी ना होता है। तो वो तुम्हें क्या करेंगे, तुच्छ मानेंगे। तो इसीलिए तुमको युद्ध करना चाहिए। अवाच्य वान्दाश्च बहून वदे अश्यन्ति तवादित निंदस्तस्तव सामर्थ्यम ततो दुखतरम नु किम। और तुम्हारे जो शत्रु हैं अनेक प्रकार के कटु शब्दों से तुम्हारा वर्णन करेंगे, गलत गलत शब्द बोलेंगे। कटु, कटु मतलब जो बहुत ही कटु लगते हैं, अपने हमारे बारे में कोई गलत बोलता है तो हमें बहुत बेकार लगता है। तो ऐसे शब्दों का उपयोग जो तुम्हारे शत्रु हैं वो ऐसे शब्दों का वर्णन करेंगे, है ना। तुम्हारी सामर्थ्य का उपहास करेंगे, मजाक उड़ाएँगे, देखो क्या है ना, सामर्थ्य नहीं थी उसमें, कोई शक्ति नहीं थी, वैसे ही अर्जुन बनता था। जब काम आया अपनी विद्या दिखाने का, अपनी शक्ति का प्रदर्शन करने का, तब तो भाग गया, है ना। तो तुम्हारे लिए इससे दुखदाई क्या होगा, क्या हो सकता है कि शत्रु क्या है, तुम्हें कटु शब्दों से वर्णन करेंगे, सामर्थ्य का उपहास करेंगे, नहीं नहीं उसके अंदर शक्ति थी नहीं, वो ऐसे ही है, उसके अंदर कोई शक्ति नहीं है। तो तुम्हारे लिए इससे दुखदाई क्या हो सकता है, तुम्हारे लिए दुख दयनीय दुखनीय स्थिति होगी अगर ऐसा होगा तो। और अगर आप युद्ध करते हो तो क्या होगा, हतो वा प्राप्यसि स्वर्गम जित्वा वा भोक्ष्यसे महिम तस्मादुत्तिष्ठस्व कौन्तेय युद्धाय कृत निश्चय। इसलिए कुंती पुत्र तुम निश्चय करो, तुम यदि युद्ध में मारे जाओगे तो क्या होगा, स्वर्ग प्राप्त करोगे, और यदि तुम जीत जाओगे तो पृथ्वी का साम्राज्य को भोग करोगे। अतः दृढ़ संकल्प करके खड़े हो और युद्ध करो। क्यों? क्योंकि देखो जीतोगे तो क्या मिलेगा आपको, स्वर्ग का आनंद मिलेगा, और तुम हार जाओगे तो स्वर्ग का आनंद मिलेगा, जीत जाओगे तो पृथ्वी का राज्य भोगने को मिलेगा। तो दोनों तरफ से क्या है, आनंद ही आनंद है। जो आपने कहा कि आनंद नहीं मिलेगा, तो भगवान यहाँ पर फाइनल बता रहे हैं कि नहीं, तुम्हें आनंद मिलेगा। अगर युद्ध जीतते हो तो भी आनंद मिलेगा, क्योंकि पृथ्वी का राज्य भोग करोगे। और दूसरा, अगर युद्ध हार भी जाते हो आप तो क्या होगा? तो आपको स्वर्ग में जाने का मौका मिलेगा, स्वर्ग की प्राप्ति होगी, तो वहाँ भी आप सुख भोग करोगे। तो इसमें कोई आनंद का तो आनंद ना आने का तो कोई प्रश्न ही नहीं उठता। आप युद्ध करोगे तो आनंद मिलेगा, युद्ध नहीं करोगे तो भी आपको आनंद मिलेगा। तो इस तरह भगवान इन सात श्लोकों में जो पहला, जो दूसरा आर्गुमेंट है अर्जुन का कि मुझे आनंद नहीं मिलेगा, तो भगवान कह रहे नहीं आनंद मिलेगा तुमको, युद्ध करो या आप हारोगे तो भी आनंद मिलेगा और नहीं हारोगे तो भी आनंद मिलेगा। तो आज हम चर्चा करेंगे इन सब, इन श्लोकों से हम क्या सीख ले सकते हैं कि एक क्षत्रिय का क्या कर्तव्य है, और अगर हम अपने कर्तव्य, जो हमारी प्रेस्क्राइब ड्यूटीज़ हैं, जो हमारी जिम्मेदारियां हैं, उनका हम पालन करते हैं अच्छी तरह से शास्त्रों के अनुसार, धर्म के अनुसार अगर हम उसका पालन करते हैं, स्वधर्म जिसको हम बोलते हैं स्वधर्म, प्रेस्क्राइब ड्यूटीज़ है ना, कर्तव्य। तो अगर हम अपने स्वधर्म का, कर्तव्य का, प्रेस्क्राइब ड्यूटीज़ का अच्छी तरह से पालन करते हैं शास्त्रों के हिसाब से, तो निश्चित रूप से हमें भौतिक आनंद की प्राप्ति होगी। तो क्षत्रिय है ना, क्षत्रिय कौन होता है? जैसे हम देखते हैं चार है ना, चार वर्णाश्रम है, चार वर्ण है, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, है ना। तो जो क्षत्रिय है वो किसके लिए बना गया है? वो शासन करने के लिए बनाया गया है, है ना। ये दूसरा ऑर्डर है, ब्राह्मण के बाद दूसरा जो स्टेज है, तो दूसरा ऑर्डर है वो क्या है? वो क्षत्रिय है। और इसको किसके लिए बनाया गया है? अच्छी तरह से शासन कर पाए लोगों के ऊपर, कि लोग धर्म का पालन करें, तो ये क्षत्रिय होता है, इसके लिए बनाया गया है। और क्षत्रिय का अर्थ क्या है? श मतलब हर्ट, हर्ट मतलब दुख पहुंचाना, श मतलब दुख पहुंचाना, और क्षत्रिय, त्रिय मतलब जो प्रोटेक्शन देता है, जो दुख से बचाता है। श मतलब दुख, त्रयते मतलब जो प्रोटेक्शन देता है, जो दुख से प्रोटेक्शन देता है, जो दुख से हमारा बचाव करता है, उसको क्या कहते हैं? उसको क्षत्रिय कहते हैं। One who gives protection from harm, जो दुख से हमारी सुरक्षा करता है उसको हम क्षत्रिय कहते हैं। ये क्षत्रिय की परिभाषा है, ये लिटरली मीनिंग है, ये शब्दार्थ है क्षत्रिय का। और क्षत्रिय के कर्तव्य क्या है? पाराशर स्मृति में जो क्षत्रिय के कर्तव्य हैं वो बताए गए हैं। पाराशर स्मृति में व्यासदेव जी के पिताजी जो हैं पाराशर मुनि कहते हैं, क्षत्रियो ही प्रजारक्षन शस्त्रपाणि प्रदंडयन निर्जित्य पर सैन्यादि क्षितिम धर्मेण पाल्येत। क्षत्रिय का धर्म क्या है? वह सभी क्लेशों से नागरिकों की रक्षा करे, इसलिए उसे शांति तथा व्यवस्था बनाए रखने के लिए हिंसा करनी पड़ती है।
है ना। अगर समाज में शांति व्यवस्था बनाए रखनी है तो क्या करना पड़ेगा? जो क्रिमिनल्स हैं उनको, उनके ऊपर हिंसा करनी पड़ेगी, उनको मारना पड़ेगा, उनको दंड देना पड़ेगा। तो क्षत्रिय हिंसा कर सकता है धर्म के अनुसार, अतः उसे शत्रु राजाओं के सैनिकों को जीतकर धर्मपूर्वक संसार पर राज्य करना चाहिए। जो राजा महाराजा धर्म का पालन नहीं कर रहे हैं तो उनको क्या कर सकता है? उन राजाओं को वो जीत सकता है और वहां पर भी धर्म का पालन करा सकता है। तो क्षत्रिय कर्तव्य क्या है? पहला पहला कर्तव्य है कि जितने भी प्रजा है, जितनी प्रजा है उसकी सुरक्षा प्रदान करना, उसको हर दिशा से जितनी भी समस्याएं, हर समस्याओं से उनका समाधान करना, हर समस्याओं से उनको बाहर निकालना, सुरक्षा प्रदान करना, तो ये क्षत्रिय कर्तव्य है। और हिंसा करना, हिंसा क्यों करना? कि जो नियम कानून है, जो लॉ एंड ऑर्डर है, उसको पालन करवाने के लिए वो हिंसा भी कर सकता है। कि अगर वो दंड नहीं देगा, खाली शांति रखेगा तो क्या है, कोई पालन नहीं करेगा। तो इसीलिए उसको हिंसा करना अलाउ है, वो किसी को दंड दे सकता है। अगर दंड नहीं देगा तो कोई नियम पालन नहीं करेगा। तो इसीलिए वो क्या करता है, शासन करने के लिए कुछ नियम कानून बनाता है, और अगर उस नियम कानून को कोई व्यक्ति फॉलो नहीं करता है, जो धर्म के नियमों को पालन नहीं करता है, तो जो राजा है वो क्या करता है, वो उसको दंड देता है उसके अनुसार, जिस प्रकार का उसने गलत एक्टिविटी की है उसके हिसाब से उसको दंड मिलता है। ये दूसरा कर्तव्य है उसका। और तीसरा क्या कर्तव्य है कि ऐसे राजाओं को जो दुराचारी हैं, जो धर्म का पालन ना खुद कर रहे ना अपनी प्रजा से करवा पा रहे, तो ऐसे राजाओं को जीतना। तो ये बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है कि क्षत्रिय ऐसे नहीं कहीं भी कुछ किसी के साथ युद्ध कर सकता है, नहीं, धर्म के अनुसार युद्ध करना है। धर्म के अनुसार कैसे युद्ध करना है? जैसे महाभारत का जो धर्म युद्ध है, क्यों धर्म युद्ध है? कि जो पांडवों की सेना है वो धर्म के अनुसार चल रही है, धर्म के पक्ष में खड़ी है। क्यों? क्योंकि जो दुर्योधन है वो धर्म का पालन नहीं कर रहा, तो इसीलिए उसको जीतना यहां पर जरूरी है। तो ऐसे नहीं अगर कोई राजा अपना राज्य बढ़ाने के लिए युद्ध पर युद्ध किया जा रहा है, दूसरे राजा को क्या कर रहा है, मार रहा है, राजा सही है, दूसरा राजा अगर ठीक है और फिर भी उसको जीत रहा है, उसको शासन कर रहा है, तो क्या है, वो धर्म का युद्ध नहीं है, तो उसका उसे रिएक्शन लगेगा, फिर वो स्वर्ग में नहीं जाएगा कि वो धर्म के अपोजिट, धर्म के विपरीत युद्ध कर रहा है। धर्म के लिए युद्ध करना है मतलब ऐसे राजाओं पर चढ़ाई करनी है जो धर्म का पालन नहीं कर रहे या उसके प्रजा उस राजा से दुखी है, तो इस केस में वो दूसरे राजाओं को, दूसरे साम्राज्य को जीत सकता है और उस साम्राज्य को भी अपने साम्राज्य में मिला के उस पर शासन कर सकता है। किस लिए शासन कर सकता है?
उनको धर्म का पालन कराने के लिए। तो इस केस में ये कर्तव्य है कि अगर अपने आसपास दूर दूर कोई ऐसा राजा देखता है क्षत्रिय कि वो धर्म का पालन नहीं कर रहा, वो दुराचारी राजा है, तो उसको जीतना, उसको आ, उस दुराचारी राजा के हिंसा से और उन सारे प्रजा को बचाना ये क्षत्रिय का कर्तव्य है। और चौथा है कि <clears throat> पूरे राज्य पर शासन करना किसके अनुसार? रिलीजियस प्रिंसिपल्स के, जो धार्मिक सिद्धांत हैं, जो धर्म के सिद्धांत हैं, उनके अनुसार शासन करना है। ऐसा नहीं कि अपने कुछ नियम कानून बना दे, नहीं नहीं, जो धर्म के सिद्धांत है वो कहाँ से मिलेंगे? वो ब्राह्मणों से मिलेंगे। इसीलिए राजा हमेशा गाइडेंस किससे लेता है, सलाह लेता है? ब्राह्मणों से। उसके मंत्रिमंडल में ब्राह्मण होते हैं, गुरु होते हैं, जिनके गाइडेंस में ही वो शासन करता है, क्योंकि वो बताएँगे धर्म के, जो ब्राह्मण का काम क्या है, धर्म के सिद्धांत बताना, है ना। और क्षत्रिय का कर्तव्य क्या है? धर्म के सिद्धांतों का पालन करवाना, ये क्षत्रिय का कर्तव्य है। तो दोनों में डिफरेंस है। जो ब्राह्मण है वो धर्म के सिद्धांत बताता है कि ये धर्म के सिद्धांत हैं, ये फॉलो करना है आपको। और राजा कर्तव्य क्या है? उनको पालन करना और दूसरों से पालन करवाना प्रजा से, ये क्षत्रिय का कर्तव्य है। और जो क्षत्रिय है वो कभी भी डायरेक्ट संन्यास लेने के लिए क्या है, ले नहीं बना कि नहीं मैं क्षत्रिय कर्तव्य छोड़ के डायरेक्ट संन्यास लूँगा, नहीं, क्षत्रिय के लिए नहीं है। वहाँ पर भी जाके क्या है वो, क्योंकि उसका कर्तव्य नहीं है वो। ब्राह्मण संन्यास ले सकता है डायरेक्ट, लेकिन क्षत्रिय जो है वो डायरेक्ट संन्यास नहीं ले सकता है, है ना। तो ये सारे क्या है, ये क्षत्रिय के कर्तव्य है कि समाज को सुरक्षा प्रदान करना, है ना, और जो नियम कानून बने रहे, लॉ एंड ऑर्डर बना रहे, उसके लिए हिंसा करना, लोगों को दंडित करना, जो दुराचारी राजा हैं जो धर्म का पालन खुद नहीं कर रहे या प्रजा से नहीं करा पा रहे, प्रजा दुखी है उनके अंडर में, तो ऐसे राजाओं को जीतना, उनके साम्राज्य को जीतना और उनके साम्राज्य को जीत के उन पर शासन करना, ये क्षत्रिय का कर्तव्य है। और राज्य चलाना, शासन करना किसके अनुसार? रिलीजियस प्रिंसिपल्स के अनुसार, धर्म के सिद्धांतों के अनुसार जो राज्य पर शासन करना। और क्षत्रिय जो है कभी भी संन्यास के लिए, डायरेक्ट संन्यास के लिए नहीं बना है। तो ये क्षत्रिय के कर्तव्य है। और क्षत्रिय की ट्रेनिंग कैसे होती है, है ना, वो उनकी उनको ट्रेन किया जाता है कि ऐसे जो धर्म, धार्मिक हिंसा है, जो धार्मिक हिंसा है, लोगों को मारने के लिए, चैलेंज करने के लिए, इसके फैक्टरों के लिए उनको ट्रेंड किया जाता है। विशेष रूप से उनको ललकारने की और मारने की शिक्षा दी जाती है, कैसे युद्ध में फेस करना है, कैसे दूसरों को इंस्पायर करना है, ललकारना है, हुंकार भरनी है और कैसे उसको मारना है, है ना, ये सब उनको शिक्षा दी जाती है। क्यों दी जाती है? क्योंकि धार्मिक हिंसा अनिवार्य है, धर्म के लिए युद्ध करना ये अनिवार्य है। अधर्म के लिए युद्ध करना वो क्या है? वो हिंसा है, उसका रिएक्शन लगेगा हमें। लेकिन अगर हम धर्म के लिए युद्ध कर रहे हैं तो उसका रिएक्शन हमें नहीं लगेगा। इसलिए क्षत्रिय को आजादी है कि वो धर्म के लिए हिंसा कर सकता है और उसके लिए क्या उसको ट्रेनिंग चाहिए, इसीलिए उसको ट्रेनिंग दी जाती है। मारा जाता है उसको, ललकारा जाता है, ये सारी चीजें कैसे मारना है। जैसे पांडवों की ट्रेनिंग हुई, जो द्रोणाचार्य ने ट्रेनिंग दी कि कैसे युद्ध करना है, कैसे अस्त्र शस्त्रों का चलाना है और कैसे किस प्रकार उनको ट्रेन किया जाता है। क्या किया जाता है कि जैसे उनको जंगलों में भेजा जाता है कि आप जंगलों में जाओ, है ना, और एक शेर या चीते से, बाघ से क्या है, फेस टू फेस आप भिड़ो, आपके पास एक तलवार है और आप जाओ उसका वध करके आओ, है ना। तो इस तरह उनको इन परीक्षाओं से गुजरना पड़ता है कि जंगलों में जाते हैं, शिकार करते हैं। क्यों शिकार करते हैं? ये उनकी टेस्टिंग है, ये उनकी परीक्षा है कि ऐसे जानवरों का क्या शिकार करना जो बहुत ही घातक हैं, जिनसे नॉर्मल इंसान क्या है डरता है, लेकिन ऐसे जानवरों को क्या है वो उनको फेस करना है, उनको मारना है, भेज दिया फॉरेस्ट में। ऐसे भी देखते हैं अभी भी राजस्थान में ऐसे बहुत सारे महाराजा हैं जो अकेले क्या है शेर और चीते से ऐसे लड़ते थे। तो इस तरह उनकी क्या है ट्रेनिंग होती है, किसी पक्षी पर कैसे निशान लगाना है, ये ये उनकी ट्रेनिंग का पार्ट, ये सब क्या उनकी ट्रेनिंग का पार्ट है कि कैसे अपने आप, अगर हमने उसका वध कर दिया तो हम इंसान का भी जो हिंसा कर रहा है उसका हम वध कर सकते हैं। और <clears throat> जो हिंसा करनी है क्या है, जो धर्म के जो लॉ बुक्स हैं, सिद्धांत हैं, उनके अनुसार ही क्या है वायलेंस करनी है, है ना। तो प्रभुपाद जी तात्पर्य में लिखते हैं कि ये दो चीजें जो हैं वो हिंसा के अंतर्गत नहीं आती। कौन सी? जो सैक्रिफिशियल एनिमल किलिंग है बाय ब्राह्मणास, है ना। हमारे शास्त्र में बताया गया है कि ब्राह्मण कभी-कभी जो जानवर है उनको सैक्रिफाइस करते हैं, उनकी बलि चढ़ाते हैं यज्ञों के माध्यम से, है ना। लेकिन वो जो है वो हिंसा का पार्ट नहीं है। हिंसा का पार्ट क्यों नहीं है? क्योंकि जो जिस, जैसे हम अश्वमेध यज्ञ करते हैं उसमें अश्व की बलि चढ़ाई जाती है, लेकिन जो इस जैसे कभी-कभी गाय की बलि चढ़ाई जाती है, तो ये जो है ये हिंसा का पार्ट नहीं है। अगर जो उच्च कोटि के ब्राह्मण इनका सेक्रीफाइस कर रहे हैं तो क्या होगा? अगर उच्च कोटि के ब्राह्मण उनका सेक्रीफाइस करेंगे तो तुरंत क्या मिलेगा? उस पशु को तुरंत मनुष्य का नया शरीर मिलेगा। तो ये टेस्टिंग होती थी पहले कि अगर आप यज्ञ कर रहे हो और यज्ञ में आपने किसी की पशु की बलि चढ़ाई, तो अगर उसे मनुष्य शरीर नहीं मिला तो क्या आपका यज्ञ सक्सेसफुल नहीं है, आपको सफलता उसमें नहीं मिली, तो आपको रिएक्शन लगेगा उसका, क्योंकि उसे नया शरीर नहीं मिला तो आपको रिएक्शन लगेगा। और अगर नया शरीर मिलेगा तो आपका यज्ञ क्या है? सक्सेसफुल है। तो ये इसकी टेस्टिंग है कि आपने यज्ञ किया है ये सक्सेसफुल हुआ है या नहीं हुआ है। तो ये जो है ये वॉयलेंस, ये हिंसा की कार्य नहीं है। अगर उच्च, जैसे शास्त्र में बताया गया है, जो उच्च कुल के ब्राह्मण हैं, जिनके अंदर ब्राह्मणों के गुण हैं और कर्मों से भी ब्राह्मण हैं और धर्म के सिद्धांत का अच्छी तरह से पालन कर रहे हैं, तो वो अगर यज्ञ में, है ना, एनिमल किलिंग या जो जानवर हैं उनकी बलि चढ़ा रहे हैं, तो क्या होगा? वो हिंसा का पार्ट नहीं है, क्योंकि उन्हें तुरंत ही मनुष्य का नया शरीर मिलेगा। तो और जिस ब्राह्मण ने ये प्रोसेस किया है उसको स्वर्ग लोकों में जाने का मौका मिलेगा। अगर उसने सक्सेसफुली इस सेक्रीफाइस को, इस यज्ञ को अंजाम दिया है, तो क्या होगा? जो पशु है उसको मनुष्य शरीर मिलेगा और जो ब्राह्मण है उनको स्वर्ग इत्यादि में जाने का मौका मिलेगा। तो ये हिंसा का पार्ट नहीं है। दूसरा है कि जो क्षत्रिय है, है ना, जो क्षत्रिय है वो धर्म के लिए, धर्म के सिद्धांतों का पालन करवाने के लिए अगर वो युद्ध कर रहा है, अगर वो हिंसा कर रहा है, तो वो भी हिंसा का अंग नहीं है। वो भी क्या है? हिंसा का अंग नहीं है, अगर वो धर्म के लिए युद्ध कर रहा है तो, है ना, ये बहुत जरूरी है। वो धर्म के लिए किसी को मार रहा है, ऐसे नहीं अपने इंद्रिय तृप्ति के लिए मार रहा है, नहीं, जहां पर धर्म का पालन नहीं हो रहा वहां पर वो हिंसा कर सकता है धर्म की रक्षा के लिए, है ना। तो अगर वो ऐसा करता है, किसी को मारता है, किसी को दंड देता है, तो वो क्या है? वो हिंसा का पार्ट नहीं है। जिस प्रकार पुलिस कभी-कभी जो धर्म का पालन नहीं कर रहे हैं, जो रूल्स रेगुलेशन का पालन नहीं कर रहे हैं, तो उनके साथ क्या है, वो दंडित करती है उनको, या कभी-कभी मारती भी है उनको, है ना। तो अगर वो धर्म का पालन न करने वाले लोगों के साथ ऐसा कर रही है तो क्या है, तो वो हिंसा का पार्ट नहीं है। लेकिन अगर पुलिस वाला घर पे किसी को मारता है वैसे किसी को, तो क्या है, वो हिंसा का पार्ट है। तो इसीलिए क्षत्रिय जो है धर्म का पालन करवाने के लिए दंडित कर सकता है किसी को, और ऐसा करने से क्या होगा, उस व्यक्ति के अंदर भी सुधार आएगा और जो क्षत्रिय ऐसा कर रहा है उसको भी क्या मिलेगा, वो स्वर्ग में जाने का उसको मौका मिलेगा। तो ये दोनों चीज़ें जो है हिंसा का पार्ट नहीं है। अगर उच्च कोटि के जो ब्राह्मण हैं जो पशुओं के बलिदान दे रहे हैं और क्षत्रिय धर्म के लिए हिंसा कर रहा है, तो ये दोनों चीज़ें क्या है, हिंसा का पार्ट नहीं है, ये अनिवार्य है। ये सोसाइटी है, समाज के लिए ये दोनों चीज़ क्या है, अनिवार्य है। और अगर कोई क्षत्रिय, अगर कोई क्षत्रिय अपने जो कर्तव्य हैं उनको अवॉइड करता है, उनसे पीछे हटता है, तो उसका परिणाम क्या होगा, उसका परिणाम होगा इनफेमी, उसका अपयश फैलेगा। जिस प्रकार भगवान अर्जुन को बता रहे थे कि भाई आप युद्ध नहीं करोगे तो क्या है, तुम्हारा अपयश फैलेगा। पूरे तीन श्लोकों में भगवान यही कह रहे हैं कि तुम लोग जो है शत्रु क्या है, तुम्हें गालियां देंगे, कटु शब्दों का प्रयोग करेंगे तुम्हारे लिए। तो अगर कोई क्षत्रिय अपने कर्तव्य का पालन नहीं करेगा तो क्या होगा, इनफेमी होगी उसकी, उसका अपयश तीनों लोकों में <coughs> अपयश फैलेगा। और दूसरा, it's a sinful reaction, है ना, कि अगर, अगर कोई व्यक्ति, अगर क्षत्रिय अपने कर्तव्य का पालन नहीं कर रहा है तो क्या ये पापमय कार्य है? पापमय कार्य से क्या होगा, उसको हेलिस प्लैनेट्स में, उसको नरकीय यात्रा, नरकों में जाना पड़ेगा अगर वो अपने कर्तव्य से मुकर रहा है तो। अगर कोई क्षत्रिय अपने कर्तव्य से मुकर रहा है तो क्या होगा, उसको भी नारकीय जीवन, है ना, उसका रिएक्शन कैसे लगेगा, उसको नरक में जाना पड़ेगा। जिस प्रकार हम पापमय कार्य करते हैं, है ना, तो हमें नरकों में जाना पड़ता है। तो यहाँ भी क्षत्रिय अगर अपने कर्तव्य का पालन नहीं कर रहा है और युद्धभूमि से भाग रहा है तो उसे नरकों में जाना पड़ेगा। और <clears throat> अगर कोई व्यक्ति क्षत्रिय, जिस प्रकार भगवान लास्ट श्लोक में कह रहे हैं कि अगर ये क्षत्रिय है, वो युद्ध करता है, है ना, युद्ध करता है तो दोनों तरीके से उसका बेनिफिट ही है। युद्ध में अगर वो हारता है तो भी उसका बेनिफिट है और जीतता है तो भी उसका बेनिफिट है, दोनों तरफ से बेनिफिट है उसका।
अगर कोई क्षत्रिय धर्म के लिए युद्ध करता है, अगर युद्ध में जीतता है तो भी उसका बेनिफिट है, और युद्ध में हारता है तो भी उसका बेनिफिट है। क्या बेनिफिट है? अगर वो युद्ध में जीतता है तो राज्य करने को मिलेगा उसको, राज्य का भोग मिलेगा, और अगर हारता है तो स्वर्ग में की प्राप्ति होगी उसको। तो दोनों तरह से फायदा ही फायदा है। अगर वो कर्तव्य का पालन कर रहा है तो, तो उसको आनंद मिलना ही मिलना है। अगर वो अपने कर्तव्य का पालन कर रहा है तो उसको आनंद क्या है, मिलना ही मिलना है। दो तरह के स्वधर्म होते हैं, दो तरह के स्वधर्म होते हैं, एक है मटेरियल, एक है स्पिरिचुअल, एक है भौतिक, एक है आध्यात्मिक। एक है आध्यात्मिक स्वधर्म। आध्यात्मिक जो हमारे कर्तव्य है, जो प्रेस्क्राइब ड्यूटीज हैं आध्यात्मिक रूप से, कि जो हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी आत्मा की है भगवान के प्रति, जो हमारा भगवान के प्रति कर्तव्य है आत्मा का, आत्मा क्या है, भगवान की अंश है, महाविमांसो जीव लोके जीव भूत सनातना। तो आत्मा का स्वधर्म क्या है, भगवान की सेवा करना। तो ये आध्यात्मिक स्वधर्म है हमारा। और दूसरा होता है मेटेरियल स्वधर्म, जो भौतिक स्वधर्म है, है ना, जो वर्णाश्रम धर्म है, जिसमें चार वर्ण हैं और चार आश्रम हैं। तो चार वर्ण और चार आश्रमों के अपने अपने प्रेस्क्राइब ड्यूटीज हैं, अपने अपने कर्तव्य हैं। जैसे हमने क्षत्रिय का यहाँ पर डिस्कस किया, ब्राह्मणों के अलग कर्तव्य हैं, पठन पाठन, यजन याजन, दान प्रतिग्रह, है ना, कि पढ़ना दूसरों को पढ़ाना, यज्ञ करना यज्ञ करवाना, दान लेना दान दूसरों को दान देना, दान स्वीकार करना, तो ये कर्तव्य हैं ब्राह्मण के, है ना। और जो वैश्य हैं उनके कर्तव्य हम आगे जाके भगवद्गीता में देखेंगे, कृषि गौ रक्षा वाणिज्यम, कृषि करना, एग्रीकल्चर करना, है ना, व्यापार करना और गौ रक्षा करना, ये किसका कर्तव्य है? ये वैश्य का कर्तव्य है। और जो शूद्र है, इन तीनों वर्णों की सेवा करना, इन तीनों के शेल्टर में रह के उनकी सेवा करना, ये शूद्रों का कर्तव्य है। तो ये जो अलग-अलग चार वर्ण हैं, सबका अपना अपना क्या है, अपना अपना अलग-अलग कर्तव्य है। इसको बोलते हैं हम स्वधर्म, है ना। अगर हम क्षत्रिय हैं तो हमारा स्वधर्म क्या है कि जो संसार है, जो प्रजा है, उसको प्रोटेक्शन देना। ब्राह्मण है तो यज्ञ करना, यज्ञ करवाना, दूसरों को धर्म के सिद्धांतों का पालन बताना। और अगर हम वैश्य हैं तो हमारा स्वधर्म क्या है? कृषि गौरक्षा वाणिज्यम, कृषि करना, एग्रीकल्चर करना, खेती करना, व्यापार करना और गौरक्षा करना, ये वैश्य का कर्तव्य है। और शूद्र का कर्तव्य क्या है कि इन तीनों वर्णों की सेवा करना है। तो ये जो स्वधर्म है ये बहुत ही अनिवार्य है हम लोगों के लिए, है ना। ये मनुष्य जीवन के लिए, ह्यूमैनिटी के लिए, मानवता के लिए ये कंपलसरी है, है ना। अगर जब व्यक्ति अपने स्वधर्म का पालन करता है तब ये इस पॉइंट पर जो मानवीय सभ्यता है, जो मानव सभ्यता है, शुरू होती है। अगर हम अपने स्वधर्म का पालन नहीं कर रहे हैं तो हम तो एक तरह से पशुवत जीवन जी रहे हैं, पशुवत सभ्यता है, वो कोई सभ्यता नहीं है। तो मानव सभ्यता तब शुरू होगी जब हर व्यक्ति अपने स्वधर्म का पालन करेगा, है ना। ये मानव सभ्यता का सिद्धांत है, ये कंपलसरी है, अनिवार्य है मानवता के लिए कि हर व्यक्ति अपने जो स्वधर्म है, अपना अपना स्वधर्म है, जो मटेरियल स्वधर्म है, उसका पालन करे। जब तक कि व्यक्ति अपने आप को मुक्त नहीं समझता कि मैं लिबरेटेड हूं, मैं तो मुक्त हूं, तब तक इन ड्यूटीज को, इन कर्तव्य को परफॉर्म करना बहुत महत्वपूर्ण है। अगर कोई कोई व्यक्ति सोचता है कि नहीं मैं तो लिबरेटेड हूं, मैं इन सब बंधनों से दूर हूं अब, तो मुझे इनकी आवश्यकता नहीं है, नहीं, तो जब तक कोई व्यक्ति मुक्त अवस्था में नहीं है, बद्ध अवस्था में है, तब तक इन स्वधर्म का, दोनों स्वधर्मों का, आध्यात्मिक स्वधर्म और मटेरियल स्वधर्म, इन दोनों का पालन करना उसका परम कर्तव्य है, उसको करना ही करना है। और <clears throat> ये जो स्वधर्म है, चाहे मटेरियल स्वधर्म है चाहे स्पिरिचुअल स्वधर्म है, ये किसके द्वारा आ रहे हैं? ये डायरेक्ट भगवान के द्वारा दिए गए हैं शास्त्रों के माध्यम से, जो आगे जाके चौथे अध्याय में हम ज़्यादा क्लैरिटी क्लैरिफाई करेंगे और ज़्यादा डिस्कशन उसको हम करेंगे और ज़्यादा हम उसके बारे में जानेंगे। तो डायरेक्ट क्या है, ये भगवान के द्वारा, भगवान के द्वारा इंस्ट्रक्शंस जो है स्वधर्म के बारे में डायरेक्ट भगवान बता रहे हैं। तो इस स्वधर्म का पालन करना बहुत ही क्या है, बहुत ही आवश्यक है, इस स्वधर्म का पालन करना है। और ये क्या है, अनअवॉइडेबल है, जो स्वधर्म है ये अनअवॉइडेबल है। अगर आपको आगे बढ़ना है, है ना, अगर आपको बढ़ना है आगे तो इन सब का पालन करना ही पड़ेगा। और अगर हम स्वधर्म का पालन करते हैं तो क्या बेनिफिट होगा, क्या फायदा होगा इससे, कि अगर अपने स्वधर्म का पालन हम हायर अथॉरिटीज के अंडर गाइडेंस में करते हैं, जो उच्च लोग हैं, जो हमारे ऊपर हैं, जिनके अंडर गाइडेंस में अगर हम ऐसे स्वधर्म का पालन करते हैं तो क्या होगा, हमारी जीवन जो है, है ना, हमें ऊंची अवस्था में जाने का मौका मिलेगा अगर हम स्वधर्म का पालन कर रहे हैं। अगर हम स्वधर्म का पालन नहीं कर रहे हैं तो हमें नीचे लोगों में, नीची अवस्था में जाएंगे, हमारा डिग्रेडेशन होगा। तो अगर आगे बढ़ना है हमको तो भी हमें अपने स्वधर्म का पालन करना पड़ेगा। इस समय ये फायदा होगा। और ऐसा करेंगे तो क्या होगा, इससे हमें भौतिक आनंद की प्राप्ति होगी। जो भौतिक आनंद है वो स्वधर्म का पालन करने से ही प्राप्त होगा। जिस प्रकार भगवान अर्जुन को बता रहे हैं, क्या कि अगर आप फाइट करते हो, युद्ध करते हो, तो ये सभी तरीके से आपको आनंद प्रदान करेगा, है ना। अगर आप जीतते हो तो भी आपको आनंद मिलेगा पृथ्वीराज भोगने का, अगर आप हारते हो तो आपको स्वर्ग में जाने का मौका मिलेगा। तो आप अगर आप स्वधर्म का पालन करोगे तो किसी भी कंडीशन में, किसी भी हालत में आपको आनंद मिलना ही मिलना है। और अगर आप इसको अवॉइड करते हो, अगर कोई व्यक्ति क्या करता है, अगर अवॉइड करता है, अपने स्वधर्म का पालन नहीं करता, तो क्या होगा, तीन जो लॉसेज हैं वो डिस्क्राइब किए गए हैं यहाँ पर। क्या, एक तो पापमय कार्य है, अगर आपने स्वधर्म का पालन नहीं करोगे तो ये क्या है, एक सिंफुल एक्टिविटी है, आपको नरकों की यात्रा करनी पड़ेगी। और दूसरा इनफेमी, आपका अपयश फैलेगा। अगर अपने स्वधर्म का पालन नहीं करोगे तो क्या होगा, आपका यश नहीं फैलेगा, आपका अपयश ही अपयश चारों तरफ फैल जाएगा। और दूसरा है डिसऑनर, है ना, कि आप एक सम्मानित व्यक्ति हो, है ना, अगर कोई सम्मानित व्यक्ति है तो उसके लिए डिसऑनर है वो क्या है, एक मृत्यु से भी बढ़कर है। तो आप तो बहुत सम्मानित व्यक्ति हो, अगर आप अपने स्वधर्म का पालन नहीं करोगे तो ये मृत्यु से भी बढ़कर अपमान आपका होगा, लोग भला बुरा आपके बारे में बोलेंगे, है ना। और ये क्या है, रिडिक्यूलस एक्टिविटी है, अगर आप नहीं करोगे तो क्या है, आपके शत्रु जो है आप पर हंसेंगे कि देखो कैसा बनता है, अपना कर्तव्य का पालन नहीं हो रहा, अपनी जिम्मेदारी को नहीं उठा पा रहा है, आप अपने कर्तव्यों से भाग रहे हो, दूसरे लोग जो आपका उपहास उड़ाएंगे अगर हम अपने स्वधर्म का पालन नहीं करते तो। तो इस पूरे जो थीम है, जो भगवान कहना चाह रहे हैं कि देखो ये आपका स्वधर्म है, हर व्यक्ति का अपना अपना स्वधर्म होता है और आपका क्षत्रिय हो, आपका स्वधर्म है युद्ध करना। तो अगर आप युद्ध करोगे तो दोनों तरफ से आपको आनंद ही आनंद है, अगर जीतोगे तो भी आनंद है, हारोगे तो भी आनंद मिलेगा आपको। और इन केस अगर आप अवॉइड करते हो उसको, युद्ध को नहीं करते, तो क्या होगा, आपका अपयश फैलेगा, आपका कोई सम्मान नहीं करेगा, लोग आपका जो शत्रु हैं आपके गालियां देंगे, हंसेंगे, है ना। और ये क्या है, पापमय कार्य भी होगा, दैट इज सिंफुल एक्टिविटी भी होगी अगर आप ऐसा नहीं कर रहे तो। ये जो है अर्जुन का दूसरा आर्गुमेंट था। तीसरा आर्गुमेंट था अर्जुन का सिंफुल एक्टिविटीज, कि अगर मैं युद्ध में हत्या करूंगा तो ये क्या है, पापमय कार्य है। इसका रिफ्यूटेशन भगवान इसमें अड़तीस श्लोक में भगवान कहते हैं कि भाई अपने कर्तव्य के लिए युद्ध करो, है ना? क्या सुख दुख आएगा उसके लिए युद्ध मत करो। सुख दुखे समय कृत्वा लाभो लाभो जया जयो, ततो युद्धाय युज्यस्व नैवं पाप ममाप्यसी। तुम सुख या दुख, हानि या लाभ, विजय या पराजय का विचार किए बिना युद्ध के लिए युद्ध करो। ऐसा करने पर तुम्हें कोई पाप नहीं लगेगा, है ना? अगर आप अटैच हो गए उससे, अपने लिए युद्ध करोगे कि मुझे सुख होगा, दुख होगा, विजय होगी, पराजय होगी, ये सारे विचार ला के अगर युद्ध करोगे तो इसका आपको पाप लगेगा। लेकिन किस कंडीशन पर पाप नहीं लगेगा? अगर आप खाली युद्ध करने के लिए युद्ध करते हो कि मेरा कर्तव्य है युद्ध करना, मुझे किसी से आसक्ति नहीं है, मेरा कर्तव्य है युद्ध करना, अगर ऐसा करेंगे तो क्या होगा, हमें इसका कोई पाप नहीं लगेगा। तो हमें कर्तव्य के लिए युद्ध करना है। जिस प्रकार शास्त्र में बताया गया कि पिबंती नद्या समेव नाभ्य, कि नदियां अपने पानी कभी खुद नहीं पीती हैं, दूसरों को पिलाती हैं। वृक्ष अपने फल खुद नहीं खाते, बादल खुद से उगाया हुआ अनाज खुद नहीं खाते। तो ये सारे सत्पुरुषों का जीवन परोपकार के लिए होता है। तो आप परोपकार के लिए युद्ध करो, अपना मत सोचो, युद्ध के लिए युद्ध करो। तो ये इसको बोलते हैं निष्काम कर्म, है ना। अपने फल से कोई आसक्ति नहीं है। पहले सेक्शन में भगवान ने ज्ञान दिया, फिर कर्मकांड दिया कि युद्ध करो। और तीसरे सेक्शन में क्या है, निष्काम कर्म भगवान बता रहे हैं कि फल से आसक्त हुए बिना इसका पालन करो। तो जो निष्काम कर्म है वो दो तरह से, एक तो ज्ञान के आधार पर, एक भक्ति के आधार पर। ज्ञान के आधार पर हम करेंगे, अपने कर्तव्य का पालन करेंगे, मुझे कर्तव्य करना ही करना है, चाहे मुझे सुख मिले चाहे उससे दुख मिले, तो ये ज्ञान के आधार पर है। इससे क्या मिलेगा हमें, भौतिक आनंद मिलेगा और भौतिक वस्तुओं से डिटैच हम रहेंगे और मुक्ति, मोक्ष की तरफ हम आगे बढ़ेंगे। और दूसरा है भक्ति के आधार पर निष्काम कर्म, कि अपने कर्तव्य का पालन करना ज्ञान में होकर, जिससे क्या होगा, भौतिक चीजों से हम अनासक्त होंगे और आध्यात्मिक चीजों से हम आसक्त रहेंगे। दूसरे में क्या है, ज्ञान के आधार पर हम आध्यात्मिक से आसक्त नहीं हो रहे, हम खाली हटा रहे हैं उसको। लेकिन यहाँ पर क्या है, भौतिक चीजों से अनासक्त होंगे और आध्यात्मिक चीजों से आसक्त होंगे, और जो उससे फल मिलेगा हमको उसको भगवान को ऑफर करेंगे। ये भक्ति के आधार पर निष्काम कर्म योग है, जिससे हमें आगे जाके भगवान कृष्ण का प्रेम मिलेगा। तो जो ट्रांसेंडेंटल दिव्य चेतना में अर्जुन है यहाँ पे, है ना, तो दिव्य चेतना व्यक्ति होता है वो क्या करता है, हर चीज भगवान की सेवा के लिए, है, जो भी वो कार्य करेगा क्या है, भगवान की सेवा के लिए, भगवान की प्रसन्नता के लिए, है ना। उसका कोई कंसिडरेशन नहीं है, है? उससे मुझे लाभ मिलेगा, है? उससे मुझे हानि होगी, मैं युद्ध जीतूंगा या मैं हारूंगा, उसका कोई कंसिडरेशन नहीं होता। दिव्य चेतना में क्या होता है कि हर व्यक्ति जो है वो भगवान की प्रसन्नता के लिए कार्य कर रहा है, अपना उसमें कुछ भी एंजॉयमेंट नहीं है। अर्जुन के केस में अगर अप्लाई करें तो भगवान अर्जुन कह रहे हैं कि fighting for the sake of fighting because Lord desire, कि आपको आपको युद्ध करना है क्योंकि भगवान की इच्छा है, आप उसमें ये मत देखो क्या है। तो ये कॉन्शियसनेस क्या है, ये दिव्य चेतना है, ट्रांसजेंडल कॉन्शियसनेस है। और दूसरा है मटेरियल कॉन्शियसनेस जो दुर्योधन की है, है ना, कि अपने इंद्रिय तृप्ति के लिए कार्य करना, है ना, चाहे हम सतोगुण में करें चाहे रजोगुण में करें, लेकिन कैसे करें, केवल अपने इंद्रिय तृप्ति, मुझे खुशी कैसे मिलेगी इस कार्य से, या मुझे खुशी मिलेगी तो मैं इस कार्य को करूंगा, अगर मुझे दुख मिलेगा तो मैं इस कार्य को नहीं करूंगा। चाहे हम सतोगुण में कार्य करेंगे चाहे हम रजोगुण में करेंगे, अपनी इंद्रिय तृप्ति के लिए कार्य करेंगे, चाहे पाप में कार्य करेंगे चाहे पुण्य कार्य करेंगे, अच्छे काम करेंगे, तो रिजल्ट क्या होगा इसका, दोनों चीजें जो है, अच्छे कार्य करेंगे या बुरे कार्य करेंगे, दोनों हमें बाइंड करेंगे, बांधे रखेंगे इस भौतिक संसार में, और हमें उसका रिएक्शन लगेगा। अच्छे कार्य करेंगे तो अच्छा रिएक्शन मिलेगा हमको, ऊपर के लोगों में जाएंगे। अगर बुरे कार्य करेंगे, पाप में कार्य करेंगे अपनी सेंस ग्रेटिफिकेशन के लिए, अपनी इंद्रिय तृप्ति के लिए, तो उससे क्या होगा, हमें उसका बुरा परिणाम मिलेगा, नरकी जीवन में जाना पड़ेगा। तो दोनों क्या है, जो मटेरियल कॉन्शियसनेस है, जो भौतिक चेतना है, अपनी तृप्ति के लिए कार्य करना, तो हम इसी संसार में बंधे रहेंगे, है ना। और जो भगवान के भक्त हैं वो सारी ऑब्लिगेशन से दूर हैं, है ना। जो श्री भागवतम के ग्यारहवें स्कंद के पांचवें अध्याय इकतालीस श्लोक में बताते हैं क्या, देवर्षि भूताप तृणाम पितृणाम न किंकरो नय मृणी च राजन सर्वात्मा यह शरणम शरणम गतो मुकुंद परिहत्य कृतम। कि जिसने अन्य समस्त कार्यों को त्याग कर मुकुंद श्री कृष्ण की शरण ग्रहण कर ली है, वह न तो किसी का ऋणी है न किसी का कृतज्ञ, चाहे वह देवता, साधु, सामान्य जन अथवा परिजन, मानव जाति या उसके पितर ही क्यों न हो। इस श्लोक में कृष्ण ने अर्जुन को अप्रत्यक्ष रूप से यही संकेत दिया है कि भाई तुम्हें क्या है, मैं कह रहा हूं, मेरी इच्छा के लिए तुम्हें युद्ध करना है। तो जो व्यक्ति भगवान को समर्पित कर देता है ट्रांसेंडेंटल दिव्य चेतना में, तो उसके लिए सारे जो ऑर्डिनरी कार्य हैं वो उनको करने की आवश्यकता नहीं है। कोई उसके सारे ऋण माफ हो जाते हैं, पितृ ऋण है, देव ऋण है, ऋषि ऋण है, अपने मातृ पितृ ऋण है, वो सारे ऋणों से क्या है, मुक्त हो जाता है अगर जो जिस व्यक्ति ने मुकुंद की शरण ग्रहण कर ली है। तो यहाँ पर इनडायरेक्टली अर्जुन को क्या हिंट दे रहे हैं भगवान, है ना, कि अगर आप युद्ध करोगे मेरी इच्छा के अनुसार तो इन सारे ऑब्लिगेशन से आप कोई रिएक्शन आपको नहीं लेगा, इन सारे ऑब्लिगेशन से आप वापस बाहर आ जाओगे। तो ये यहाँ पर अर्जुन जो सॉरी भगवान कृष्ण जो है, जो तीसरा आर्गुमेंट है अर्जुन का कि मुझे पापमय प्रतिक्रियाएं होंगी, इसकी पापमय कार्य है, इसका मुझे रिएक्शन लगेगा, तो उसको भगवान बता रहे हैं कि नहीं नहीं, इसका कोई आपको पाप नहीं लगेगा। तो आज हमने चर्चा किया इकतीसवें श्लोक से लेकर अड़तीसवें श्लोक तक।
जिसमें इकतीस में लेके सत्ताईस श्लोक तक भगवान अर्जुन को प्रोत्साहित कर रहे हैं कि ये आपका कर्तव्य है और जो स्वधर्म का पालन करोगे तो आपको आनंद ही आनंद मिलेगा, चाहे युद्ध हारोगे या जीतोगे मिलेगा ही मिलेगा, ये आपका कर्तव्य है। और अगर आप अपने स्वधर्म का पालन नहीं करोगे तो आपको नारकी जीवन मिलेगा, इन्फेमी मिलेगी, आपका नुकसान ही नुकसान है। इसलिए आप अपने स्वधर्म का पालन करो, आपको आनंद मिलेगा। तीसरा आर्गुमेंट अड़तीस श्लोक में भगवान पूरा करते कि नहीं नहीं, ऐसा कोई सिंफुल रिएक्शन नहीं लगेगा। क्यों? क्योंकि आप कर्तव्य कर के लिए युद्ध करो, युद्ध करने के लिए युद्ध करो, अपने हाँ सुख दुख लाभ हानि के लिए युद्ध मत करो। ये मत सोचो क्या है मेरी इच्छा है इस वजह से युद्ध करो, ये दिव्य चेतना है, तो आप सारे ऋणों से मुक्त हो जाओगे। तो इस तरह आपको कोई पापमय कार्य नहीं लगेगा। हरे कृष्णा।